नमस्कार, आज की इस ओनलाइन क्लास में आप सभी छात्र छात्राओं का स्वागत है, अभी नंदन है गत ओनलाइन क्लास में हमने प्रनौदित द्वलक के आयाम और अधिक्तम आयाम इस्थिति या आयाम अन्नाद का अध्यन किया था हमने देखा था कि किस प्रकार किसी प्रनौदित द्वलक का जो आयाम है वो चालक बलकी आवरती पर निर्वर करता है हमने ये भी देखा था कि शुन्य आमंदन की इस्थिति में जो आयाम है वो अनंत होता है और जैसे जैसे आमंदन का मान बढ़ता जाता है आयाम का मान सुन्ने से कमी की तरफ अगरसर होता है और इसके अलावा आयाम आमंदन के साथ जो आयाम है वो कम आवरती के और विस्थापित होता जाता है अब प्रशनी होता है कि ये जो आयाम में परिवर्तन है ये आवर्ति के साथ किस दर्श से परिवर्तित होता है या किस परकार इसमें परिवर्तन होता है और अब परति के साथ आयाम में ये जो परिवर्तन है इसका जो मापकरम है वो हम अनुनाद की तिक्षनता के रूप में करते हैं या यूँ कहें के इशे हम अनुनाद की तिक्षनता कहते हैं आज की इस उनलाइन क्लास में हम चालक बल की आवरती के साथ आयाम जिस दर से कम होता है या जिस दर से इसमें गिरावट होती है, कमी होती है उसका अध्यन करेंगी तो अनुनादी आवरती के दोनों तरफ चालक बल की आवर्ति के साथ आयाम जिस दर से गिरता है या जिस दर से आयाम में गिरावट होती है कमी होती है वह अन्नाद की तिक्षंता के प्रिमान को व्यक्त करता है यदि अन्नादी आवर्ति के दोनु तरफ चालक बल की आवर्ति में न्यून प्रियोर्तन थोड़ा सा प्रियोर्तन करने पर आयाम बहुत आधिक मत्रा में गिरता हो तो अन्नाद की जो तिवता है वो तिक्षं कहलाती है और यदि चालक बल की आवर्ति में बहुत थोड़ी से प्रियोर्तन से आयाम में प्रियोर्तन बहुत कम होता हो तो जो अन्नाद है वो सपाट कहलाता है फ्लेट कहलाता है पिछली ओन्लाइन क्लास में हमने चालक बल की आवर्ति के साथ जो आयाम है इसमें प्रियोर्तन को ग्राफ के द्वारा दिखाया था और उन वक्रों से इस पस्ट है कि ण्यून अमंदन की स्तिती में वक्र का जो ढाल है वो अन्नादी आवरति के दोनों तरब बहुत अधिक होता है इसलिए अन्नाद तिक्षन होता है प्रन्तु अमंदन के अधिक होने पर अन्नाद सपाट हो जाता है क्योंकि वक्र का ढाल कम होता है अन्नाद की तिक्षनता को हम अब्रुति के आयां के साथ आयां के कम होने की दर डी एक्स अपॉन डी डवलू से डी एक्स अपॉन डी ओमेगा से नापते हैं तो इस प्रकार जो चालक बल की आवती है उसके साथ जो आयां है वो परिवर्तित होता है और इस प्रकार हम जो अन्नाद की तिक्षनता है उसको व्यक्त करते हैं अब आगे हम अध्यान करते हैं प्रणोदित द्वलक के व्यक का तो जैसा कि आपको मालूम है अगर हमें किसी उकन का विस्थापन मालूम हो तो उसके विस्थापन में जो परिवर्तन की दर है समय के सापे वो उसका वेग कहलाती है तो हमने इस्थाई अवस्ता में जो प्रणोदित द्वलक है उसके विस्थापन का समीक्रान पिछली ओन-लाइन क्लासेज में अध्यान किया था और जैसे कि आपको मालूम है किसी प्रणोदित द्वलक का जो आयाम द्वलक का जो विस्थापन है उसका मान होता है जहां पर एक्स जीरो इस विस्थापन का आयाम होता है जिसका मान होता है स्मॉल एफ जीरो अपॉन अंडर रूट ओमेगा जीरो स्क्वेर मैनस ओमेगा स्क्वेर का होल स्क्वेर प्लस फोर स्मॉल आरी स्क्वेर ओमेगा स्क्वेर और फाइल जो कला है उसका मान होता है 10 inverse 10 1 upon 10 कहें या 10 minus 10 की power 10 raise to power minus 1 twice r omega upon omega 0 square minus omega square क्योंकि हमें प्राणोदित द्वलक का विस्थापन मालूम है इसलिए इसके वेग का जो मान है वो इस विस्थापन के समेटी के साथ एक्स अवकलन से प्राप्त होगा इसलिए वेग वी होगा dx upon dt और x क्योंकि x 0 sin omega t minus phi के बराबर है इसलिए वी का मान हुआ omega x 0 cos omega t minus phi और चुंकि प्राणोदित द्वलक का विस्थापन और द्वलक पर आरोपित बल यह सभी मान sin की form में हमें प्राप्त होते हैं इसलिए इस वेग का मान इसलिए वी का मान हुआ omega x 0 sin omega t minus phi plus phi by 2 और इसको हम लिख सकते हैं omega x 0 sin omega t minus delta जहां जो डेल्टा है उसका मान होगा phi minus phi by 2 और वी 0 यह वेग का आयाम कहलाता है और इसका मान हमें प्राप्त होआ है omega x 0 और x 0 का जो मान है वो आपको मालूम है f 0 upon under root omega 0 square minus omega square का whole square plus 4 small r square omega square इसलिए x 0 का मान substitute इसमें कर दें तो जो वेग आयाम है वो होगा v 0 equals to omega f 0 upon under root omega 0 square minus omega square का whole square plus 4 small r square omega square और जैसे कि मालूम है आपको small f 0 इसका मान होता है capital f 0 upon m इसलिए इस v 0 को लिखा जा सकता है v 0 equals to capital f 0 upon m upon omega 0 square minus omega square upon omega का whole square plus 4 r square तो था हम यह भी प्रेक्षित कर रहे हैं कि जो वेग की कला है वो विस्थापन की कला से पाइवाई 2 आगे रहती है इस परकार इस वेग आयाम v 0 से हम यह प्रेक्षित कर रहे हैं कि जो वेग आयाम है वो भी चालक बल आरोपित बल की जो अवरती है या चालक बल की जो अवरती है omega उस पढ़ने पर करता है और उन्हें इसके मान को अधिक्तम होने के लिए या तो capital F 0 का मान अधिक्तम होना चाहिए या V 0 का जो हर पार्ट है omega 0 square minus omega square upon omega का whole square plus or small r square की पावर हाफ इसका मान न्यूंतम होना चाहिए चूंकि F 0 ये चालक बल की अवरती है ये चालक बल का परिमान है इसे हम प्रिवरतित नहीं कर सकते क्योंकि इसको प्रिवरतित करेंगे तो पुरा जो system वो ही change हो जाएगा लेकिन चूंकि चालक बल की अवरती ये प्रिवरतन सीलराशी है इसलिए इस V 0 के जो हर का मान है वो न्यूंतम होना चाहिए इसलिए हर को न्यूंतम करने पर अर्था ओमेगा जीरो स्क्वेर माइनस ओमेगा स्क्वेर अपॉन ओमेगा का हॉल स्क्वेर प्लस फॉर स्मॉल आर स्क्वेर इसका मान न्यूंतम होना चाहिए और इस मान के नियुंतम होने के लिए यह आवश्यक है कि इसका ओमेगा के रैस्पेक्ट में जो डिफ्रेंशियसन है वो जिरो होना चाहिए इसलिए अगर हम इसको ओमेगा के रैस्पेक्ट में डिफ्रेंशियट कर दें तो d upon d omega of omega 0 square minus omega square upon omega all square plus 4 small r square यह 0 होना चाहिए और अगर हम इसको out click करें तो इसका माना में प्राफ्थ होगा twice omega 0 square minus omega square into minus twice omega upon omega square minus twice omega 0 square minus omega square का all square upon omega cube equals to 0 और अगर इसमें हम twice omega 0 square minus omega square upon omega square कोमन ले ले तो हमें प्राफ्थ होगा twice omega 0 square minus omega square upon omega square into minus twice omega minus omega 0 square minus omega square upon omega ब्रावर 0 और इसको अगर हम solve करें तो हमें प्राफ्थ होगा twice omega 0 square minus omega square into omega 0 square plus omega square equals to 0 इसका मतलब यह हुआ कि या तो omega 0 square plus omega square इसका मान 0 होना चाहिए या omega 0 square minus omega square इसका मान 0 होना चाहिए omega 0 square plus omega square इसका मान सुन्य नहीं हो सकता क्योंकि अगर इसको हम सुन्य करते हैं तो हमें omega जो है उसके imaginary मान प्राप्त होंगे और चुकि omega है वो imaginary नहीं हो सकता इसलिए omega 0 square plus omega square इसका मान प्राप्त होना चाहिए जीरो के बराबर होगा यह जो आवस्ता है यह जिसमें की वेग का मान अदिक्तम हो रहा है और यह जो वेग है वो अदिक्तम हो रहा है ओमेगा बराबर ओमेगा जीरो की स्थिति में तो यह जो स्थिति है यह वेग अन्नाद की स्थिति कहलाती है और इस वेग अन्नाद की अवस्ता में जो वेग का अधिक्तम मान है V0 इसका जो मान है वो हमें प्राप्त होगा स्मॉल F0 अपन 2R चुँकि ओमेगा इकोस्टू ओमेगा जिरो कर देंगे तो V0 का जो मान हमें प्राप्त होगा है capital F0 upon M upon android omega 0 square minus omega square upon omega का whole square plus 4 small r square तो इसमें अगर हम omega ब्रापर omega 0 रखते हैं तो हमें V0 ब्रापर V0 maximum यह प्राप्त होता है स्मॉल F0 upon 2R के बराबर और अगें हम स्मॉल F0 और R का मान स्टिटूट कर दें तो F0 का मान यह हो गया capital F0 upon M और 2R जैसे कि आपको मालूम है lambda upon M बराबर 2R है इसलिए 2R बराबर जो है वो हो जाएगा lambda upon M तो इसलिए V0 का मान प्राप्त होगा capital F0 into M upon M lambda M cancel हो जाएगा और इसलिए V maximum का मान हमें प्राप्त होगा capital F0 upon lambda तो आज की जो online class में है उसमें बस इतना ही धन्यवाद जो है झाल में जो कि दोई जा खवाद झाल में हो जाएगा जैसे कि अगगा प्राप्त हो जो हमाद